इन्फिनिटी सागा में सबसे इंपॉर्टेंट थे इन्फिनिटी स्टोन्स। थैनोस को यही स्टोन्स चाहिए थे यूनिवर्स में बैलेंस लाने के लिए। वहीं अब Doctor Doom को भी कुछ चाहिए मल्टीवर्स पर कंट्रोल बिठाने के लिए। पर उसकी लिस्ट में Spider-Man क्या कर रहा है? इन्फिनिटी सागा में इन्फिनिटी स्टोन्स की पीसेस थे। इन इन्फिनिटी स्टोन्स के बारे में जब फैंस को पता चला कि इनसे क्या हो सकता है तो फिर Marvel का मजा दुगना हो गया। ठीक उसी तरह मल्टीवर्स सागा में भी कुछ की पीसेस हैं जिन्हें Marvel ने अपनी अपनी जगह प्लेस कर दिया है, पर इनके बारे में पूरी डिटेल सामने नहीं आई है। America Chavez का पूरे मल्टीवर्स में अकेला होना, शैंगची के Ten Rings, कमाला के बैंगल्स अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है और इनका इंपॉर्टेंट रोल है Avengers Doomsday में, जिनके साथ साथ गौर की बेटी Love और Spider-Man का नाम भी सामने आया है। तो दोस्तों मैं हूं अमन सिन्हा और आज हम बात करने जा रहे हैं मल्टीवर्स के की पीसेस के बारे में, जिनका बहुत बड़ा रोल है Avengers Doomsday में। तो वीडियो शुरू करने से पहले लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। तो स्पॉयलर्स का ध्यान रखते हुए चलिए शुरू करते हैं। इन्फिनिटी स्टोन्स बहुत पावरफुल और मिस्टीरियस आइटम्स थे, जिनका प्रॉपर यूज कुछ गिने चुने लोग ही जानते थे। इन्फिनिटी स्टोन्स को लेकर अभी भी कई मिस्ट्रीज क्लियर नहीं हुई हैं और यही तो इन्फिनिटी स्टोन्स को इंटरेस्टिंग बनाते हैं। आपने कभी ध्यान दिया है कि टेसरेक्ट कैसे सबके साथ अलग-अलग बिहेव करता था? तो आइए एक-एक करके इन की पीसेस पर नजर डालते हैं और देखते हैं कि कैसे ये Avengers Doomsday में Doctor Doom के लिए काम के साबित होंगे। सबसे पहले बात करते हैं शैंगची के Ten Rings की। शैंगची के Ten Rings की मिस्ट्री अभी तक क्लियर नहीं हुई है। हमें बस इतना पता है कि शैंगची के पिता वेनवू के पास ये रिंग्स बहुत समय से हैं और इन्हीं की वजह से वो नियर इमॉर्टल था। इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग बात मुझे ये लगती है कि रिंग्स वेनवू की बात मानते थे, वो रिंग्स के साथ जुड़ा हुआ था। शैंगची और वेनवू की वाइफ वेनवू से लड़ते हुए एक हद तक रिंग्स को कंट्रोल कर रहे थे, पर शैंगची के पास ये रिंग्स प्रॉपरली तभी आए जब वेनवू ने उन रिंग्स को उसे दिया। अब इन रिंग्स की ओरिजिन अभी भी मिस्ट्री है। Shang-Chi and the legend of the Ten Rings के मिड क्रेडिट सीन में वोंग बताता है कि जिस मिनट शैंगची ने रिंग्स को यूज किया, उसी मिनट वोंग ने रिंग्स की एनर्जी को फील किया कमरताज में। वहीं ब्रूस बैनर और कैप्टन Marvel ने इसे देखते हुए बोला कि ये एक बीकन की तरह ग्लो कर रहा है, जैसे किसी को मैसेज भेज रहा हो। Shang-Chi and the legend of the Ten Rings movie के कंसेप्ट आर्ट में हमें ये पता चला कि Ten Rings किसी एलियन मीटियोराइट से आए थे। वेनवू ने इन रिंग्स को हासिल किया किंग मिंग फेस्टिवल के दौरान पैलेस के ट्रेजर रूम में घुसकर, जहां वो ओरिजिनली वॉन्ड्स ऑफ वटूम लेने गया था। अब Ten Rings इन्फिनिटी स्टोन्स के लेवल पर कैसे काम करेंगे? Ten Rings बहुत पावरफुल आर्टिफैक्ट्स हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। इन्फिनिटी स्टोन्स की तरह Ten Rings मिस्टीरियस हैं, इनके बारे में इसके यूजर को भी सब कुछ नहीं पता। वेनवू इनकी मदद से ऑलमोस्ट पूरी आर्मी से लड़ रहा था। शैंगची ने इन्हीं रिंग्स को यूज करके ड्वेलर इन डार्कनेस को खत्म किया। अब हम सब जानते हैं कि मूवी में दिखने वाले Ten Rings कॉमिक्स से बहुत अलग हैं। कॉमिक्स में Ten Rings literally infinity stones जैसे थे। ये माकलुआन टेक्नोलॉजी से बने हुए रिंग्स थे जिनमें सोल था पावरफुल कॉस्मिक वॉरियर्स का। पर मूवी में रिंग्स को पूरी तरह चेंज कर दिया गया है। इवन कॉमिक्स वाले सारे रिंग्स अलग-अलग चमकते थे, पर ये रिंग्स अलग-अलग नहीं दिखते। तो इन रिंग्स की ओरिजिन में छुपा है इनके मल्टीवर्स सागा में की पीस होने का राज। अब बात करते हैं America Chavez की।
ये लिटरली सबसे यूनिक Superhero है और America Chavez के मल्टीवर्स के लिए इंपॉर्टेंट होने का पूरा सेंस बनता है। आप खुद सोच के देखो कि एक कैरेक्टर जो कि पूरे मल्टीवर्स में एक ही है, वो मल्टीवर्स में कहीं भी जा सकती है और किसी को भी कहीं भी ले जा सकती है। मेरे हिसाब से America Chavez पर एक सेपरेट सीरीज आनी चाहिए थी जिसमें उसे उसकी मल्टीवर्स Powers को एक्सप्लोर करते हुए दिखाया जा सकता था और इसके एंड में वो अपने खोए हुए पेरेंट्स से भी मिल पाती। पर ओवरऑल एक चीज क्लियर है, Doctor Doom को अगर मल्टीवर्स पर रूल करना है तो उससे पहले अमेरिका जैसी बीइंग ही चाहिए होगी अलग-अलग रियलिटीज में जाने के लिए। कॉमिक्स में डॉक्टर स्ट्रेंज अलग-अलग रियलिटीज में ट्रैवल कर सकते हैं, जिनके साथ Doctor Doom निकलता है पता लगाने कि इनकर्जन किसकी वजह से हो रहा है। पर अभी अगर डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं है Doctor Doom के पास तो उन्हें जरूरत है America Chavez के मल्टीवर्स ट्रैवलिंग Powers की। अब आते हैं कमाला के बैंगल्स पर। अगर आपने दी मार्वल्स देखी है तो आपको पता होगा कि ये है Quantum Bands. दी मार्वल्स पूरी की पूरी इन्हीं के बारे में थी और ये है भी बहुत इंपॉर्टेंट। Quantum Bands के बारे में द मार्वल्स में बताया गया कि ये कॉस्मिक आर्टिफैक्ट्स जुड़े हैं यूनिवर्स की हिस्ट्री से, जिन्हें यूज किया गया था जंप पॉइंट्स बनाने के लिए। वो पोर्टल्स जैसे दिखने वाले शेप जो कि गार्डियंस और बाकी स्पेस ट्रैवलर्स यूज करते हैं स्पेस के अलग-अलग कोने में जाने के लिए। इन बैंगल्स को क्री ने बनाया था और इससे दूसरे डायमेंशन में जा सकते हैं। क्लैंडेस्टाइन्स इसी की मदद से नूर डायमेंशन में जाने की तैयारी कर रहे थे और कमाला को भी इसकी मदद से दूसरे डायमेंशन की झलक मिली थी जब उसने पहली बार इन्हें पहना। प्लस मोनिका रैम्बो बैंड और कैप्टन Marvel की पावर से चार्ज होकर ही universal neural transportation network repair करती है, पर उसी बीच वो दूसरे यूनिवर्स भी चली जाती है जहां उसे एक्समैन मिलते हैं। प्लस मुझे लगता है कि शैंगची के Ten Rings और Quantum Bands का कुछ लेना देना है। पहली बात, एक क्वांटम बैंड मिला ही था Ten Rings के टेम्पल में। हालांकि ज्यादा इंटरेस्टिंग बात मुझे ये लगती है कि शैंगची की रिंग्स का कलर पहले ब्लू था, पर शैंगची के पास आते ही रिंग्स गोल्डन येलो ग्लो करते हैं। ये सेम चीज क्वांटम बैंड के साथ भी देखी गई है। डारबैन जब इन रिंग्स को यूज करती है तब ये ब्लूइश पर्पल ग्लो कर रहे थे, पर कमाला के हाथों में दोनों रिंग्स आते ही ये गोल्डन ग्लो करने लगे। ये बताता है कि Quantum Bands और रिंग्स की ओरिजिन का कोई लेना देना है। इन सब के साथ साथ ये बैंड्स कमाला को टाइम ट्रैवल करवा चुके हैं और मोनिका को डायमेंशनल ट्रैवलिंग। ऑब्वियसली डूम इनके पीछे होगा। अब बात करते हैं गौर की बेटी Love की। ये पार्ट थोड़ा ट्रिकी लग रहा है। गौर की बेटी की डेथ की वजह से गौर गॉड बुचर बना और एटर्निटी के पास पहुंचा। एटर्निटी ने गौर की विश पूरी करी उसकी बेटी को वापस लाकर। ये अकेला फैक्टर है जो कि गौर की बेटी को स्पेशल बनाता है। हालांकि मूवी में एक चीज नोटिस करने वाली थी, जब गौर की बेटी Love वापस आती है तो पानी में उसकी इमेज एटर्निटी जैसी दिखती है, जिससे ऐसा कह सकते हैं कि Love में एटर्निटी की एसेंस है। मैं आपको अपनी cosmic entities of Marvel Cinematic Universe वाली वीडियो में बता चुका हूं कि एटर्निटी समय की शुरुआत में एग्जिस्टेंस में आने वाले चार बींग्स में से एक है, जो कि सारी लाइफ और एग्जिस्टेंस का सम क्रिएशन है। एटर्निटी का एसेंस कहीं ना कहीं Love को पावर देता है कॉस्मिक एनर्जी मैनिपुलेशन का, एटर्निटी का टच कहीं ना कहीं कॉस्मिक पावर का बैलेंस शिफ्ट कर सकता है, जिसका मतलब हाँ, लव मल्टीवर्स के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। अब बात करते हैं Spider-Man की। ये बहुत हैरानी वाली बात है, अभी तक हमने जितने भी बीइंग्स और आर्टिफैक्ट्स की बात करी है उन सब का नेचर कॉस्मिक है, पर Spider-Man कॉस्मिक नहीं है। एक कॉस्मिक Spider-Man जरूर है, पर Spider-Man एक रेडियो एक्टिव स्पाइडर के बाइट से स्पाइडर Powers गेन करने वाला ह्यूमन है। हालांकि एक फैक्ट हमेशा से क्लियर है कि Spider-Man हर यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है, अलग-अलग फॉर्म में। आप अक्रॉस द स्पाइडरवर्स ही देख लो, जिसमें आपको कई सारे यूनिवर्स के Spider-Man दिखेंगे। अभी जब मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ तो मुझे ध्यान आ रहा है कि सोनी और Marvel Spider-Man 4 को मल्टीवर्स मूवी बनाने के लिए लड़ रहे थे और बियॉन्ड द स्पाइडरवर्स की स्टोरी में भी कुछ चेंजेस होने की बात हुई है। तो क्या Spider-Man ही एंकर बीइंग है एमसीयू का, जिसको लेकर डूम अलग-अलग यूनिवर्स विजिट करके इनकर्जन रोकना चाहता है? बिहाइंड द सीन Spider-Man को लेकर कुछ तो चल रहा है, जो कि Spider-Man को कहीं ना कहीं नॉर्मल Superhero कम और कॉस्मिक लेवल कैरेक्टर ज्यादा बना रहा है। पर अभी इस चीज के लिए और प्रोजेक्ट्स का सामने आना जरूरी है। तो दोस्तों ये थी वीडियो उन आर्टिफैक्ट्स और उन बीइंग्स की जिनकी Doctor Doom को जरूरत है मल्टीवर्स पर पकड़ बनाने के लिए। मल्टीवर्स सागा अभी हर दूसरे दिन इंटरेस्टिंग होता जा रहा है। अभी वेनम 3 में नल का दिखना मुझे कहीं ना कहीं मल्टीवर्स का बड़ा प्लॉट लग रहा है। पर फिर भी अगर उससे कोई डिटेल मिस हो गई हो या आपके कोई नया फैक्ट है इस वीडियो से रिलेटेड, तो प्लीज हमें कमेंट में जरूर बताएं या हमारे सोशल मीडिया हैंडल पर हमारे साथ शेयर करें। हम हर जगह हैं। तो दोस्तों अगर आप हल्क को अपने वर्ल्ड ब्रेकर फॉर्म में देखना चाहते हैं तो मैं आपको हमारी world war Hulk series recommend करूंगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ऐसे कई सारे सुपर कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys, this is Aman Sinha and you are super super. Peace.